नमस्कार, खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबर देखते हैं विस्तार से।
सिरोंज सिरोंज के 20 युवाओं ने अपने खर्च पर गायों को लंपी वायरस से बचाने वैक्सीन लगाना शुरू किया। आपस में तीस हजार रूपए जमा कर सागर से खरीदे एक हजार डोज। इन दिनों लंपी वायरस का खौफ हर तरफ है। सिरोंज के नसिया तीर्थ क्षेत्र में जिनोदय जीव दया केंद्र नाम से गौशाला संचालित है। इसके 20 युवा सदस्यों ने क्षेत्र में गायों को लंपी वायरस से बचाने का पवित्र कार्य शुरू किया है। इन सबने आपस में कलेक्शन कर तीस हजार रूपए जमा किए। फिर सागर से गोट पॉक्स वैक्सीन के एक हजार डोज खरीदे। इस वैक्सीन से गायों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाएगी और वे लंपी वायरस से लड़ने में सक्षम हो जाएंगी। युवाओं की यह टोली रात में घूम घूम कर रोड पर बैठे गोवंश को वैक्सीनेट कर रहे हैं। अब तक करीब 250 गायों को वैक्सीन लगा चुके हैं। पहचान के लिए पेंट से गायों के पुट्टे पर नीले रंग का गोल निशान भी लगाया जा रहा है। राजू जैन ने बताया कि बड़ी गाय को तीन एम एल और छोटे बछड़े को दो एम एल वैक्सीन लगाई जाती है। इन युवाओं के काम की पूरे नगर में तारीफ हो रही है।
नमस्कार, मैं जितेंद्र जैन और आप देख रहे हैं खबर Samay Jagat. जिनोदय जीव दया केंद्र के कुछ युवा साथी गौ सेवक यहाँ पर गौ माताओं को वैक्सीनेशन की प्रक्रिया कर रहे थे। चलिए उनसे चर्चा करते हैं। जी, आपका नाम बताइए।
जी, मेरा नाम राजकुमार जैन है और मैं जिनोदय जीवदया केंद्र का सदस्य हूँ। और यहाँ पे लंपी स्किन जो फैल रहा है गायों में, उन गायों के लिए सुरक्षा के लिए न फैले, इसके लिए हम लोग वैक्सीनेशन कर रहे हैं।
किस तरह का वैक्सीनेशन आप लोग कर रहे हैं, कितना एमएल लेते हैं और एक जो बाउल आता है उससे कितनी वैक्सीन तैयार हो जाती हैं?
एक बाउल में लगभग 33 वैक्सीन तैयार हो जाती हैं और हम लोग जो है तीन एम एल लगाते हैं। तीन एम एल और इससे अगर जैसे छोटा बच्चा होता है तो उसके लिए दो एम एल लगाते हैं और दोबारा ना लगे इसके लिए हम लोग एक सील या ठप्पा वार्निश का लगा देते हैं, चिन्ह लगा देते हैं ये।
ये चिन्ह टाइप का ये
इससे क्या होता है, दोबारा नहीं लगती।
कौन सी वैक्सीन है जो आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं?
ये वैक्सीन है गॉट फॉक्स।
गॉड फॉक्स।
जी, गॉट फॉक्स है। इससे बचाव होगा, इनमें इम्यूनिटी बढ़ेगी ताकि रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़े और लंपी स्किन का शिकार ना हो।
इस वैक्सीन को लगाने का प्रशिक्षण आपने कहाँ से लिया?
आदरणीय ब्रह्मचारी भैया जी, सुजीत भैया जी, जो कि करुणा सेवा समिति से जुड़े हैं और वो जो है यहाँ पे आए थे और उन्होंने सभी को, पूरे साथियों को हमें प्रशिक्षण दिया घायल एवं उपचार पशुओं का इलाज करने का और वैक्सीन लगाने का। उन्हीं की प्रेरणा से हम लोग कर रहे हैं।
अभी जो गौशाला निसिया जी पे संचालित हो रही है, जिनोदय जीव दया केंद्र, उसमें अभी कितने गौवंश मौजूद हैं?
वहाँ पे लगभग 150 गौवंश मौजूद है और जिसका संरक्षण कर रहे हैं हम। उसमें भी ये समझें कि लगभग आधे से ज़्यादा बीमार एवं घायल पशु होते हैं, जो कि हम बाज़ार से रात्रि में गश्त के दौरान हमारी टीम निकलती है, उनका इलाज करती है। अगर उसमें कोई ऐसा लगता है कि जिसको लगातार उपचार की आवश्यकता है तो हम उसको गौशाला ले जाते हैं और उसका उपचार करते हैं, वहीं रखते हैं उसको।
गौ सेवा में आप क्या-क्या कार्य करते हैं प्रतिदिन?
गौ सेवा में प्रतिदिन जो है उनका इलाज करना और भोजन पानी की व्यवस्था करना उनकी, और इसके अलावा भी जैसे कोई सूचना आती है कि मृत पशु है तो हम वो सूचना भी हम उसको आगे पहुंचाते हैं ताकि वो ले जा सकें।
अभी कुछ दिन पहले एक गाय का जो पैर टूट गया था सिरोंज में, फेसबुक पे भी बहुत चली, नेतागिरी भी उसमें बहुत हुई, तो उस पशु का भी क्या हाल है और किस तरह से आपने उसका उपचार किया और किस कंडीशन में वो आपको प्राप्त हुआ था?
उसकी कंडीशन तो बहुत ज़्यादा ख़राब थी और उसका पैर जो है ऐसा लग रहा था कि काटना पड़ेगा, लेकिन वो नौबत नहीं आई, इससे पहले ही वो आज शांत हो गई।
आज शांत हो गई।
और अब उसके बारे में क्या कहें कि वो उसकी पैर जो है ज़्यादा ही ख़राब था। काफ़ी प्रयास किया, डॉक्टर की टीम भी बुलाई, लेकिन उसमें हम कुछ नहीं कर सके।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद खबर Samay Jagat से बात करने के लिए। देख सकते हैं जिनोदय जीव दया केंद्र के गौ सेवक प्रतिदिन निकलते हैं और गौ सेवा करते हैं। अभी इनका वैक्सीनेशन का दौर जारी है, वैक्सीनेशन चल रहा है। लंपी स्किन जो एक रोग गौ माता में फैल रहा है उसके रोकथाम के लिए ये यहाँ पर वैक्सीनेशन का कार्य कर रहे हैं। खबर Samay Jagat के लिए कैमरामैन गौरव सोनी के साथ जितेंद्र जैन घेतल की रिपोर्ट।
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.